हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अभी क्लासेस में। और आज फिर से class tenth के ज्योग्राफी का जो पहला चैप्टर मैं आपको पढ़ा रहा था उसका दूसरा क्लास आप सबों के लिए लेकर आया हूं। और इस दूसरे क्लास में हम लोग पहले क्लास से आगे के बारे में चर्चा करेंगे। बुक कौन सा मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, यहाँ पर जो बुक आपको दिख रहा है मैं ये बुक इस्तेमाल कर रहा हूँ। इस किताब का नाम है समकालीन भारत भाग दो। तो अगर आप आपके बोर्ड में, चाहे आप किसी भी बोर्ड से हैं, अगर आपके बोर्ड में ये वाली बुक चलती है तो ये पूरा का पूरा जो चैप्टर है आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और बुक तो मैं आपको दिखा चुका हूँ, पहला ही पार्ट में चैप्टर भी मैंने आपको ओपन करके दिखाया था। ऐसे ही जैसे जैसे मैं आपके लिए चैप्टर जो है पढ़ाते चलूँगा आपको एक बार दिखा दूंगा ताकि आप समझ सकें कि कौन सा चैप्टर पढ़ाई हो रहा है और क्या क्या चीज़ें मेरे किताब में दिया गया है। ये दूसरा पार्ट है, दूसरा क्लास है तो दूसरा पार्ट होगा। इससे पहले पार्ट वन अगर आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में पड़े हुए लिंक से आप उसे जरूर देख लें। पहला जो क्लास हम लोग किए थे, पहले क्लास में हम लोग पढ़े थे कि संसाधन क्या है, यानी हमने संसाधन की परिभाषा की बात करी थी, संसाधन को बेहतर तरीके से समझे थे। आज हम लोग देखेंगे संसाधन के प्रकार, कि संसाधन के विभिन्न प्रकार क्या है। क्यों? क्योंकि हम लोग संसाधनों का वर्गीकरण भी पहले ही पढ़ चुके हैं। ओके, संसाधन का वर्गीकरण वाला जो चैप्टर है वो भी हम लोग पढ़ चुके हैं कि संसाधन का वर्गीकरण क्या होता है, किस प्रकार से संसाधन का वर्गीकरण किया जा सकता है और संसाधन का वर्गीकरण और प्रकार में क्या अंतर है। वर्गीकरण यानी वर्गों में बांटना, समूह में बांटना, और समूह से फिर निकलता है प्रकार। ये आप समझने का प्रयास कीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर मैं लिखा हूँ संसाधनों का वर्गीकरण, तो यहाँ पर पहला दो प्रकार है, ठीक है। संसाधनों का वर्गीकरण में पहला दो वर्ग है और फिर देखिए दो ठो और वर्ग है। तो इस प्रकार से अलग अलग प्रकार होता है। तो संसाधनों के वर्गीकरण में सबसे पहला जो है वह है उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर तो आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा कि उत्पत्ति के आधार पर संसाधन के कितने प्रकार होते हैं, तो आपका जवाब आएगा कि उत्पत्ति के आधार पर संसाधनों के दो प्रकार होते हैं। पहला जो संसाधन है उसे हम लोग जैव संसाधन कहते हैं और दूसरा जो संसाधन है उसे अजैव संसाधन कहते हैं। देखिए, मैं जैसे जैसे चीज़ों चीज़ें आपको बताते चल रहा हूँ आप उसे नोट करते चलिए कॉपी में, क्योंकि इससे होगा क्या कि आपका एक नोट्स भी बनते चला जाएगा। मेरे पास कोई ऐसा साधन नहीं है जिसके मदद से मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करा सकूं, तो प्लीज़ आप अपना जो है तैयारी थोड़ा बेहतर कीजिए और मेरे साथ ही, क्योंकि मैं एक बेहतर तरीके से लिख रहा हूं। आप एक काम कर सकते हैं कि अभी पढ़ते समय आप चैप्टर को समझ लीजिए और फिर उसे स्क्रीनशॉट मार के रख लीजिए और फिर बाद में बड़े ही आसानी से बैठ के आप इसे लिख लेंगे। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे लिखना है। और बार बार आप इस चीज़ पर कमेंट मत कीजिए कि सर नोट्स कैसे मिलेगा, आप इस चीज़ पर कमेंट कीजिए कि आपको कौन सा सवाल जवाब नहीं आता है, उस सवाल का जवाब मैं आपको अवेलेबल कराऊंगा ताकि आपकी परीक्षा की तैयारी और बेहतर हो सके।
चलिए अब टॉपिक पर आते हैं, संसाधनों का वर्गीकरण करते हैं। जैव संसाधन ऐसे संसाधन जो जीव मंडल से प्राप्त होते हैं एवं जिसमें जीवन है, जैव संसाधन कहलाते हैं। बहुत ही आसान सी परिभाषा है ये, और कुछ इस तरह से बुक में भी हमारा लिखा हुआ है। जैसे कि मनुष्य किस में आ जाएगा, जैव संसाधन में आ जाएगा, और जितने भी प्राणी जात है, पेड़ पौधे वनस्पति जात, वह सभी जैव संसाधन में आ जाएंगे क्योंकि उनमें जीव पाया जाता है और ये सभी जीव मंडल से प्राप्त होते हैं। अब दूसरा लिखा हुआ है अजैव संसाधन। तो अजैव संसाधन क्या होगा, वह सभी संसाधन जो निर्जीव वस्तुओं से बना हुआ है, जो भी चीजें निर्जीव वस्तुओं से बना हुआ है वो किस में आ जाएगा, अजैव संसाधन में आ जाएंगे या अजैव संसाधन कहलाते हैं। जैसे कि अगर कोई भी चट्टान लीजिए या कोई भी धातु लीजिए, ये सभी किस में आ जाएंगे, अजैव संसाधन में आ जाएंगे। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर हाथी दिख रहा है, तो ये जो हाथी है वो हाथी किस में आएगा, हाथी आ जाएगा जैव संसाधन में। उसी प्रकार से यहाँ पर शेर दिख रहा है, ये बाघ है, मैं बाघ लिख देता हूँ, बाघ दिख रहा है। और यहाँ पर शायद ये हिरन है तो मैं हिरन लिख देता हूँ। और ये तितली है तो ये तितली जो है वो किस में आ जाएगा, ये सभी आ जाएंगे जैव संसाधन में। यहाँ पर शायद आपको एक पक्षी भी दिख रहा होगा, तो ये सभी किस में आ जाएंगे, जैव संसाधन में आ जाएंगे। उसी प्रकार से यहाँ पर आपको पर्वत दिख रहे होंगे और ये बादल भी दिख रहे होंगे और यहाँ पर आपको जल भी दिख रहा होगा, ये सभी किस में आ जाएंगे, ये सभी आ जाएंगे अजैव संसाधन में। अब आगे बढ़ते हैं और जैव और जैव के बाद दूसरा पढ़ते हैं। तो पहला मैंने आपको बताया उत्पत्ति के आधार पर, और दूसरा जो पढ़ा रहे हैं वह है समाप्यता के आधार पर। तो समाप्यता के आधार पर संसाधनों का वर्गीकरण अगर किया जाए तो इसे हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला जो होगा नवीकरणीय संसाधन होगा और दूसरा जो होगा अनवीकरणीय संसाधन। यहाँ पर इस बात को समझिए, समाप्यता का मतलब होता है समाप्त होने के आधार पर। समाप्यता का मतलब क्या होता है, समाप्य। यहाँ पर यह समाप्त शब्द से बना है, समाप्त यानी कि जो समाप्त के करीब है। तो दो चीज हो सकता है, या तो एक ऐसा होगा जो एक बार के प्रयोग से ही खत्म हो जाएगा, वह सभी आ जाएगा अनवीकरणीय में, या तो एक ऐसा संसाधन होगा जो एक बार के प्रयोग से खत्म नहीं होगा, तो वह आ जाएगा नवीकरणीय योग संसाधन में। तो लिखेंगे वे संसाधन जिन्हें भौतिक या विभिन्न प्रकार के भौतिक, रासायनिक अथवा यांत्रिक प्रक्रिया द्वारा पुनः उपयोग में बनाए पुनः उपयोगी बनाया जा सकता है, यानी कि कोई ऐसा तकनीक है जिसके द्वारा हम उसे फिर से बना सकते हैं, तो उसे हम किस में लेंगे, नवीकरणीय संसाधन में लेंगे। जैसे कि वायु की बात करें या जल की बात करें, ये सब किस में आता है, नवीकरणीय संसाधन। अब यहाँ पर एक चीज आप समझिए, यह जो नवीकरणीय संसाधन है इसके भी दो भाग हैं। एक जो होगा ना, एक होगा सतत, सतत मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, सतत इसे कहते हैं, या तो हम इसे कहते हैं निरंतर।
और दूसरा जो होता है उसे हम कहते हैं प्रवाह। ये दोनों में अंतर क्या है इसे समझ लीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर उदाहरण लिख रहा हूँ, ठीक है, तब आपको थोड़ा बेहतर समझ में आ जाएगा। उदाहरण में जैसे मैं प्रवाह संसाधन की अगर हम बात करें, जैसे कि जल की बात करें, जल, या फिर हम बात करें मृदा के बारे में, मृदा का मतलब होता है मिट्टी, ओके, और फिर हम लिखते हैं वन। तो ये तीन आपको याद रखना है। ये तीन क्या है? ये तीन वैसे संसाधन है जो खराब हो रहा है। जैसे कि आप बहुत बार सुने होंगे कि जल बचाइए, मृदा बताइए बचाइए, वन बचाइए। क्यों? अगर ये नवीकरणीय संसाधन है, ये फिर से हमें मिल जा रहा है, तो हम इसे बचाने की क्या जरूरत है? नहीं, याद रखिए ये वो संसाधन है जो नवीकरणीय तो है लेकिन ये खत्म भी हो सकता है, ये खराब भी हो सकता है। ये जरूरत है मानव को इसे बचाने की। यानी कि वह संसाधन जो समाप्त हो सकते हैं किंतु लेकिन उसे क्या किया जा सकता है, मानव द्वारा बढ़ाया जा सकता है, यानी मानव उसे बढ़ा सकता है। उसे हम किस में लेंगे? प्रवाह संसाधन में लेंगे। तो यहाँ पर दो चीजें क्या बातें निकल के आई, यानी कि जो प्रवाह संसाधन है वह खत्म हो सकता है। पहला पॉइंट क्या लिखेंगे? खत्म हो सकता है, यानी कि ये चीज खत्म हो सकता है। और दूसरा हम क्या लिखेंगे? मानव इसे बढ़ा सकता है, मानव बढ़ा सकता है। ये दो पॉइंट आपको याद रखना है। ये प्रवाह आपको समझ में आ गया होगा। यानी कि ये वैसे संसाधन है जिसका अगर हम ऐसा दुरुपयोग के दुरुपयोग करें या फिर लापरवाही से उपयोग करें, बे बेपरवाह हो जाएं, जैसे कि बहुत जंगलों को काटा जा रहा है, लोग जंगल को लगा नहीं रहे हैं, मृदा में भी बहुत बार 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 खेती कर रहा है, उसको कुछ नहीं सोच रहा है, बार बार खाद डाल रहा है, ये वो लन फन, कई प्रकार के जो है उर्वरक का प्रयोग करते हैं, कई प्रकार के रसायन का प्रयोग करते हैं, तो मृदा भी खराब हो रहा है। और आपको पता है कि किस प्रकार से फैक्ट्रियां और आधुनिक मानव जल को खराब कर रहे हैं। यानी वो ये वो संसाधन है जो खत्म हो सकते हैं लेकिन मानव अपनी इच्छा से इसे क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। तो इसीलिए वैसे संसाधन जो मानव पर निर्भर करता है नवीकरण होने पर, उसे हम प्रवाह संसाधन के नाम से जानते हैं। दूसरा क्या है? सतत है, यानी कि ये खत्म नहीं होते हैं, नहीं होंगे लंबे अरसे तक। जैसे कि सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा का मतलब हो गया जो सूर्य द्वारा मिलने वाली ऊर्जा है, ये हमारा खत्म होने वाला नहीं है। उसी प्रकार से अगर मैं हवा की बात करूं, हवा नहीं ज्वारीय ऊर्जा की बात करूं, ज्वारीय ऊर्जा, तो ये भी वैसी ऊर्जा है जो खत्म होने वाला नहीं है। ये पूरी तरह से नवीकरणीय है, इस पर मानव प्रभाव, मानव का कोई भी प्रभाव पड़ने वाला नहीं है। जैसे जैसे मानव और ज़्यादा प्रभावी होगा, सौर ऊर्जा और ज़्यादा बढ़ता चला जाएगा। तो उम्मीद है आपको यह सतत और प्रवाह समझ में आ गया होगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं इसे इरेज कर देता हूँ।
अब हमें दूसरा जो सीखना है वह है अनवीकरणीय संसाधन। अनवीकरणीय संसाधन का मतलब होता है जो बिल्कुल भी वापस नहीं बनाया जा सकता है, यानी कि जो बिल्कुल भी क्या है, एक बार के प्रयोग के बाद ही ये क्या जाता है, खत्म हो जाता है। तो यहाँ पर वही लिखेंगे, वे संसाधन जिन्हें एक बार के प्रयोग में लाने के बाद पुनः उपयोग में नहीं लाया जा सकता है, इसका निर्माण एवं विकास एक लंबे भूवैज्ञानिक अंतराल में होता है। लगभग आप इसमें समझ लीजिए करोड़ों साल लग जाता है, करोड़ों साल या फिर लाखों साल का समय लगता है। अब इतना साल तक कोई इंतजार तो कर नहीं सकता है, तो इस प्रकार से इसका निर्माण बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। वैसे संसाधन को हम अनवीकरणीय संसाधन कहते हैं। जैसे कि अगर मैं कोयला की बात करूं, यहाँ पर कोयला लिख देते हैं, तो कोयला किस में आएगा? कोयला आ जाएगा मेरा अनवीकरणीय संसाधन में। क्यों? क्योंकि कोयला को बनने में लाखों करोड़ों वर्ष का समय लगता है। ये एक प्रकार का जीवाश्म ईंधन है। तो इसी प्रकार से पेट्रोलियम की बात करें या मिनरल्स यानी खनिज की अगर मैं बात करूं, तो ये सब किस में आ रहा है? ये सब आ रहा है अनवीकरणीय संसाधन में आ रहा है। उम्मीद है आपको अनवीकरणीय समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर देखिए, जिस प्रकार से आपका जो ये संसाधन था और नवीकरणीय संसाधन, इसके दो प्रकार मैंने आपको आपको बताया कि अनवी जो नवीकरणीय संसाधन है इसमें पहला जो आता है वो होता है सतत, और इसमें दूसरा जो आता है उसे हम कहते हैं प्रवाह। अब इसमें समझिए, अनवीकरणीय संसाधन के भी दो रूप हैं। एक ऐसा है जिसे हम कहते हैं चक्रीय, ठीक है, चक्रीय कहते हैं, और एक ऐसा है जिसे हम कहते हैं अचक्रीय। यहाँ पर दो उदाहरण से आप आसानी से समझ सकते हैं। चक्रीय संसाधन का मतलब होता है कि इसे ये धरती के अंदर फिर से नहीं बनेगा, लेकिन जब वापस ऊपर आ जाएगा तो हम इसका बार बार प्रयोग कर सकते हैं। जैसे मैं खनिज का बात करता हूँ और खनिज में एक खनिज का उदाहरण लेता हूँ, लोहा। तो लोहा को हम धरती के अंदर से निकालते हैं। धरती के अंदर तो अब लोहा बनने वाला है नहीं, आप ऐसा समझ लीजिए, धरती से बाहर निकल गया। अब मान लेते हैं कि मैंने इसका गेट बनवा लिया, कुछ समय के बाद मुझे ये गेट पसंद नहीं है, तो मैं इसे गेट को तोड़वा के, लोहा को पिघला के फिर से मैं इसे छड़ बनवा सकता हूँ। मान लेते हैं कि छड़ का उपयोग नहीं है तो छड़ से हम दूसरा चीज़ बना सकते हैं। यानी कि ये जो खनिज हमारा है, जैसे कि कई बार आप देखेंगे कि जो महिलाएं हैं वो गहने पहनती है, गहने समझते हैं कि नहीं, आभूषण, ज्वेलरी, ठीक है, मेरे ख्याल से आप जानते होंगे, जैसे पायल हो गया या फिर नक नथनी हो गया या फिर झुमका हो गया। तो ये जो गहने हैं, मान लेते हैं महिला को वो डिजाइन पसंद नहीं है, तो वो क्या करती है, उन्हें फिर से सुनार के पास ले जाता है और फिर उससे एक नया डिजाइन का गहना बनवा लेता है। तो इस प्रकार से गहना जो है वो किस में आ रहा है, खनिज में आ रहा है। और खनिज का हम क्या कर सकते हैं, चक्रीय, यानी कि अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे किसी दूसरे रूप में डाल सकते हैं।
तो चक्रीय समझ में आ गया होगा, लेकिन एक ऐसा है जो एक बार के प्रयोग के बाद ही खत्म हो जाएगा, उसे हम क्या कहते हैं, अचक्रीय। जैसे कि कोयला ले लीजिए, पेट्रोल ले लीजिए, आपके घर में जो आने वाला एल पी जी गैस है वो सारे ले लीजिए, वह सभी किस क्या है, अचक्रीय अनवीकरणीय संसाधन है। हालांकि ये दोनों ही अनवीकरणीय है, लेकिन इसके दो रूप हैं, पहला है चक्रीय और दूसरा है अचक्रीय। तो मेरे ख्याल से आपको नवीकरणीय संसाधन और अनवीकरणीय संसाधन समझ में आ गया होगा और इसके दो प्रकार भी आपको समझ में आ गए होंगे। अब आइए हम लोग पढ़ते हैं स्वामित्व के आधार पर संसाधन। स्वामित्व के आधार पर चार प्रकार के संसाधन होते हैं, जिसमें से पहला है व्यक्तिगत संसाधन, दूसरा है सामुदायिक संसाधन और तीसरा है राष्ट्रीय संसाधन और चौथा है अंतर्राष्ट्रीय संसाधन। इसे समझना बहुत ही आसान है। देखिए, सबसे पहले मैं बात करता हूँ व्यक्तिगत संसाधन के बारे में, यानी कि वैसा जैसे कि आपके पास एक साइकिल होगा, उस साइकिल का मालिक कौन है, आप खुद हैं। आपका मकान है, हो सकता है कि आप अपना खुद के मकान में रह रहे होंगे, तो उस मकान का मालिक कौन है, आप खुद हैं। एक किसान है जिसके पास अपनी एक ज़मीन है, तो उसका मालिक कौन है, वो खुद है। यानी वैसे संसाधन, वैसे व्यक्तिगत संसाधन, वैसे वैसे संसाधन व्यक्तिगत संसाधन कहलाते हैं जिनका स्वामित्व निजी व्यक्तियों के पास होता है, यानी किसी एक व्यक्ति के पास होता है, उसे हम क्या कहते हैं, व्यक्तिगत संसाधन कहते हैं। जैसे कि मैं आपको बात करूं टाटा कंपनी, तो टाटा कंपनी का मालिक कौन है, तो टाटा कंपनी का मालिक है रतन टाटा जी। तो इस आधार पर वो टाटा कंपनी क्या है, एक प्रकार का व्यक्तिगत संसाधन है जिसका कोई एक मालिक होता है। जैसे कि मैं आप सबको लैपटॉप स्क्रीन से पढ़ा रहा हूँ, तो इस लैपटॉप का मालिक कौन है, मैं खुद हूँ। अभी बहुत सारे लोगों के पास मोबाइल है, तो मोबाइल का मालिक कौन है, जिनके पास है वो खुद है। तो ये मोबाइल क्या हो गया, व्यक्तिगत संसाधन में आ गया। घर, किसान के पास जमीन, व्यक्तिगत संसाधन हो गया। लेकिन आप कल्पना कीजिए वह संसाधन जिसका उपयोग समुदाय में, समुदाय के सभी लोग करते हैं, यानी कि आप उसको मना नहीं कर सकते हैं, तो वो किसी में आ जाएंगे, सामुदायिक संसाधन में आ जाएगा। जैसे कि अगर यहाँ पर तालाब की बात करते हैं तो तालाब में कोई मना नहीं कर सकता है। शमशान घाट की बात करता हूँ, शमशान घाट में कोई लाश को जलाने के लिए मना नहीं कर सकता है। तो ये सारी चीज़ें किस में आ रहा है, ये सारी चीज़ें सामुदायिक संसाधन में आ रहा है। उसी प्रकार से अगर मैं पार्क का बात करूँ तो पार्क में भी कोई मना नहीं कर सकता है। जैसे अस्पताल का बात करें, स्कूल का बात करें, ये सभी किस में आ जाते हैं, सामुदायिक संसाधन में आते हैं, जहाँ पर अगर आप जाते हैं तो आपको मना नहीं कर सकता है, लेकिन आप मेरा साइकिल लेके जाइएगा तो हम मना कर सकते हैं क्योंकि वो मेरी संपत्ति है। तो व्यक्तिगत संसाधन और सामुदायिक संसाधन समझ में आ गया होगा। अब आइए हम पढ़ते हैं राष्ट्रीय संसाधन। राष्ट्रीय संसाधन कहता है कि किसी भी प्रकार के संसाधन जो राष्ट्र की भौगोलिक सीमा के भीतर मौजूद है राष्ट्रीय संसाधन कहलाते हैं। यानी कि एक देश के सीमा के अंदर जो भी संसाधन है, चाहे वो आपका हो, मेरा हो या किसी समुदाय का हो, वह सभी संसाधन क्या कहलाते हैं, राष्ट्रीय संसाधन कहलाते हैं।
जैसे मान लेते हैं कि ये रेलवे आपको जो दिख रहा है, ये रेलवे क्या है, ये जो रेल है ये रेलवे राष्ट्रीय संसाधन है। ये जो वन दिख रहा है, वन, ये क्या है, राष्ट्रीय संसाधन है। आप नहीं बोल सकते हैं कि मेरा वन है, मैं इस वन को काट के अपने आवश्यकता की वस्तु बनाऊंगा, नहीं कर सकते, क्योंकि अगर वन कटेगा तो आपको केवल नुकसान नहीं होगा, बल्कि जो भी लोग आसपास में रहते हैं, देश में रहने वाले सभी नागरिक को परेशानी होगी, सभी लोगों को ऑक्सीजन की कमी होगी, सभी लोगों को कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा सबके लिए बढ़ जाएगा। इसलिए आप जंगल को बिना सरकार की अनुमति के नहीं काट सकते हैं। उसी प्रकार से मान लेते हैं कि रेलवे है और यहाँ पर आपका जमीन है और इस जमीन से रेलवे को क्या करना है, क्रॉस करना है। तो आप ये नहीं बोल सकते हैं कि यहाँ बीच में मेरा जमीन आ गया, आप रेलवे को मत लीजिए। क्यों? क्योंकि एक, एक तरह से देखा जाए तो देश के अंदर जितना भी संपत्ति है वो किसका संपत्ति है, एक देश की संपत्ति है, चाहे वो उसमें आपका जमीन आ जाए, कुछ आ जाए। इसलिए कहता है कि अगर देश की भौगोलिक सीमा के भीतर कोई भी चीज़ है वो क्या कहलाता है, राष्ट्रीय संपत्ति कहलाता है। जिसमें उदाहरण के लिए आप वन लिखिएगा, रेलवे लिखिएगा। अब मैं इस चीज़ को एक और चीज़ से पहले समझा लेता हूँ, फिर आगे आपको अंतर्राष्ट्रीय संसाधन में आता हूँ कि ये भौगोलिक सीमा क्या होता है। इसको मैं बार बार सर्कल कर रहा हूँ इसीलिए ताकि मैं आपको बता सकूँ। देखिए, राष्ट्रीय संसाधन में साफ साफ लिखा हुआ है, जब आप बुक खोलिएगा, कि सारे पदार्थ, जल संसाधन, वन, वन में रहने वाले जीव, वन्य जीव, रा, राजनीतिक सीमाओं के अंदर सारी भूमि। तो ये राजनीतिक सीमा क्या है, यही आपको सीखना है। देखिए राजनीतिक सीमा क्या होता है, जैसे कि राज्य है, राजधानी है, आप देखे होंगे, तो हमारा जो बॉर्डर है ना, बॉर्डर, उस बॉर्डर के अंदर, इसी को राजनीतिक सीमा कहते हैं। और दूसरा है कि बारह समुद्री मील यानी बाईस दशमलव पाँच किलोमीटर तक महासागरीय क्षेत्र, भूभागीय समुद्र व उसमें पाए जाने वाले संसाधन राष्ट्र की संपदा है। यही एक इंपॉर्टेंट लाइन है राष्ट्रीय संसाधन में, ये आपको याद रखना है। हालांकि सभी चीजें याद रखना है, लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बारह मील समुद्री जल। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अपना प्यारा भारत दिख रहा है, ठीक है, मैं इस नक्शा को सही कर देता हूँ, यहाँ तक अपना जमीन है, ओके ना। चलिए मैं ये पूरा घेर लेता हूँ, ये अपना है, ओके। तो आप देखिए ये अपना प्यारा भारत है और इस भारत से यहाँ पर आप राजनीतिक सीमा खत्म हो गया, ये है राजनीतिक सीमा, ओके ना। यहाँ तक ये बॉर्डर है और इस बॉर्डर को हम कहते हैं राजनीतिक सीमा, ठीक है। आपको राजनीतिक सीमा समझ में आ गया होगा। मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ कि ये जो लाइन आपको दिख रहा है ये है राजनीतिक सीमा, ठीक है। राजनीतिक सीमा को हम लोग बॉर्डर भी कहते हैं। अब इसके बाद जो हरे रंगों में पानी दिख रहा है आपको, यहाँ तक समुद्र है, लेकिन इस समुद्र में भी यहाँ तक का जो पानी है वो अपना है। कितना दूर तक? ये होता है बाईस दशमलव दो किलोमीटर। कितना लिखा था आप देख सकते हैं, यहाँ बाईस दशमलव दो किलोमीटर लिखा हुआ है, हालांकि वहाँ पर साफ साफ नहीं लिखा लिखा पा रहा है, मैं इसे इरेज कर देता हूँ फिर लिखता हूँ। तो यहाँ से यहाँ से यहाँ तक का जो जल है, जल यहाँ पानी, पानी के अंदर जमीन, और इस पानी में पाए जाने वाला जितना भी जो भी चीज़ है, मछली उछली जो भी चीज़ आ रहा है, सब मेरा है। बात समझे, मेरा का मतलब अपना प्यारे भारत का है, वो राष्ट्रीय संपत्ति में आ रहा है, ओके। यहाँ तक जमीन अपना है, चलो जितना घेर सकते हो उतना मेरा है।
ओके, तो ये बाईस दशमलव दो किलोमीटर, और इसे समुद्री मील में कितना लेते हैं, बारह समुद्री मील। तो ये आपको पॉइंट याद रखना है। ओके, तो इस तरह से अगर आप अपना प्यारा भारत यहाँ मैं अपना नक्शा में दिखाऊं तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक आप बाईस दशमलव दो किलोमीटर जहाँ तक जाएगा, चारों तरफ बाईस दशमलव दो किलोमीटर का घेरा बनाइए और उस घेरे में जो भी पानी आएगा वो मेरा है। इसीलिए कई बार आप देखिएगा कि भारत का नक्शा जब दिखाते हैं तो उसमें श्रीलंका भी दिखा देते हैं। तो श्रीलंका अब नहीं, श्रीलंका अब तो दूसरा देश है लेकिन फिर भी दिखाते हैं, तो हम श्रीलंका नहीं दिखाते हैं बल्कि ये दिखाते हैं कि यहाँ तक जो पानी है वो मेरा है। समझ में आ गया? अब आपको मेरे ख्याल से ये राष्ट्रीय संसाधन समझ में आ गए होंगे और ये भौगोलिक सीमा क्या है समझ में आ गया होगा और राजनीतिक सीमा भी समझ में आ गया होगा। एक बार चीज़ों को इरेज करके अब आइए हम लोग समझते हैं अंतर्राष्ट्रीय संसाधन। जैसा कि आप समझ चुके हैं कि भौगोलिक सीमा बाईस दशमलव दो किलोमीटर का पानी है। अब बाईस दशमलव दो किलोमीटर के बाद का पानी किसका है? वो बाद का पानी है अंतर्राष्ट्रीय संसाधन। तो यहाँ पर वही होगा कि राष्ट्रीय संसाधन के परे, यानी राष्ट्रीय संसाधन जहां तक है उसके बाद, ठीक है, सभी संसाधन जिनके उपयोग के लिए आपको अंतर्राष्ट्रीय अनुमति, या तो आपको यू एन ओ से पूछना पड़ेगा या तो अंतर्राष्ट्रीय अनुमति लेना पड़ेगा जो यू एन ओ में जाकर ही मिलेगा, जिसके उपयोग के लिए आपको अंतर्राष्ट्रीय आवश्यकता जो है आवश्यक है, अंतर्राष्ट्रीय संसाधन कहलाते हैं। यानी कि आप चाह कर भी प्रयोग नहीं कर सकते हैं, आपको इसके लिए परमिशन लेना पड़ेगा। किससे लेना पड़ेगा? यू एन ओ से लेना पड़ेगा। इसे हम अंतर्राष्ट्रीय संसाधन कहते हैं। तो जान ही चुके हैं यहाँ तक जहाँ तक पानी है उसके बाद का जो पानी है, हवा है, वो सारा चीज़ क्या है, अंतर्राष्ट्रीय संसाधन है। न तो कोई भी बोलता है कि ये पानी किसका है, किसी का ना, एक काम करता है यहाँ पर मैं परमाणु बम छोड़ देता हूँ। अब इससे क्या होगा, जल में रहने वाले जीव मर जाएंगे, वहाँ तक का पानी प्रदूषित हो जाएगा, कई सारे ऐसे खतरे हैं जो हमारे लिए आ जाएंगे। और इसलिए सब कोई मिल करके बोला कि नहीं, अंतर्राष्ट्रीय संसाधन को कोई नहीं टच करेगा। उसी प्रकार से ये जो बर्फ है जो अंटार्कटिका में दिखता है वह भी क्या है, अंतर्राष्ट्रीय संसाधन है, इस पर किसी का हक नहीं है। तो उम्मीद है आपको अंतर्राष्ट्रीय संसाधन समझ में आ गया होगा, राष्ट्रीय संसाधन भी समझ में आ गया होगा। और अब ये अंतिम है, विकास के स्तर के आधार पर संसाधन का वर्गीकरण करें। यह भी चार प्रकार के होते हैं। पहला जिसे हम संभावित संसाधन कहते हैं, दूसरा है विकसित संसाधन, तीसरा है भंडार और चौथा है संचित कोष। इन चारों को समझते हैं। संभावी का मतलब क्या होता है? वह संसाधन जो किसी प्रदेश में विद्यमान है परंतु उनका उपयोग अभी नहीं किया गया है, यानी कि वो विद्यमान है लेकिन अभी उसका उपयोग नहीं किया जा रहा है, लेकिन भविष्य में हो सकता है कि ऐसा समय आएगा जब हमें उसको उपयोग की संभावना है। चूँकि इसकी उपयोग की संभावना है इसीलिए ऐसे संसाधनों को हम संभावी संसाधन कहते हैं। जैसे कि दो जगह का नाम लिखते हैं। पहला जो जगह है गुजरात है, और दूसरा है राजस्थान। आप सभी जानते हैं कि राजस्थान में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ता है क्योंकि वहाँ पर थार रेगिस्तान है। तो एक काम करते हैं कि मैं रेगिस्तान में सोलर पैनल लगा देता हूँ, जिससे क्या होगा, बिजली बनेगी और वो बिजली हम सभी जगह पहुँचाएंगे। लेकिन अभी हम सोलर का क्या किए, हम सोचे हैं, अभी लगाए नहीं हैं। तो ये जो सोलर लगाने के बारे में जो सोचे हैं, अभी लगाए नहीं हैं, लेकिन इसके बारे में हमें पता है, हम सब चीज़ जानते हैं, यहाँ पर ये संसाधन विद्यमान है लेकिन अभी इसका प्रयोग नहीं कर रहे हैं। तो ये क्या है, संभावी है, यानी कि एक तरह का संभावना है कि आने वाले समय में इसका प्रयोग करेंगे। उसी प्रकार से गुजरात में पवन चक्की का प्रयोग किया जा सकता है। पवन चक्की, प लिखेंगे, पवन, पवन चक्की, ठीक है। विंड मिल, वो ये वाला, ये पंखा वाला, ठीक है, आप देखे होंगे, इसे हम पवन चक्की कहते हैं। इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा कर सकते हैं, बिजली बना सकते हैं, लेकिन अभी प्रयोग नहीं कर रहे हैं। तो वैसे संसाधन किस में आ जा रहे हैं, संभावी संसाधन, यानी कि जिसकी संभावना है लेकिन अभी प्रयोग नहीं कर रहे हैं, वो संभावी संसाधन कहलाते हैं। दूसरा क्या है, विकसित संसाधन। ये संभावी का विपरीत है, यानी कि वैसे संसाधन जो अभी हम प्रयोग कर रहे हैं, लिखेंगे वह संसाधन जिनके उपयोग की गुणवत्ता और मात्रा निर्धारित की जा चुकी है, यानी जो उपयोग के लिए तैयार है और जिनका उपयोग वर्तमान समय में किया जा रहा है, विकसित संसाधन कहलाते हैं। अब जो जो संसाधन अभी प्रयोग कर रहे हैं लिख दीजिए, जैसे कि कोयला का प्रयोग अभी कर रहे हैं, हाँ कर रहे हैं। पेट्रोल का प्रयोग अभी कर रहे हैं, हाँ पेट्रोल का प्रयोग कर रहे हैं। ये सारा चीज़ किस में आ रहा है, विकसित संसाधन में आ रहा है। अब देखिए आप, मैंने क्या किया है, परिभाषा को और बेहतर लिखने का प्रयास किया है, हम खुद लिखे हैं, तो प्लीज़ आप इन परिभाषाओं को कॉपी में लिखें और बेहतर तरीके से इसे याद करें। इन एक ही किताब से उठाया और हूबहू लिख दिया वैसा नहीं, किताब से हम लिए हैं और उसमें थोड़ा मॉडिफिकेशन किए हैं ताकि आपको याद हो सके। कोशिश किए हैं आसान से आसान शब्दों को लिखने का। तो ये जो लिखावट आप देख रहे हैं ये उसी कारण है कि मैं आसान से आसान शब्द लिखें ताकि आपको याद रहे और परीक्षा में भी आप आसानी से लिख सकें। तो आपको लिखते चलना है साथ ही साथ। तो संभावी संसाधन भी समझ में आ गया होगा और विकसित समझ में आ गया होगा। अब दो हमें समझना है। पहला हम लोग समझते हैं भंडार। तो वैसे संसाधन जो हमारे पास उपलब्ध है परंतु उनके सही इस्तेमाल के लिए हमारे पास कोई भी तकनीक नहीं है, इस इसे ऐसे संसाधन को भंडार कहते हैं। तो हम लिख देते हैं ऐसे, यहाँ पर ऐसे होगा, ठीक है, ऐसे संसाधन को भंडार कहते हैं। अब ऐसे संसाधन में क्या आता है, जैसे कि आप कल्पना कीजिए जल। तो जल का जो फॉर्मूला है एच टू ओ होता है, यानी दो बार हाइड्रोजन और एक बार ऑक्सीजन। और विज्ञान में कहता है कि हाइड्रोजन एक ऐसा चीज है जो जलता है, जो क्या करता है, जलता है, और ऑक्सीजन ऐसा है जो जलने में मदद करता है। बिना ऑक्सीजन का कोई भी चीज नहीं जल सकता है।
तो ये जलने में क्या करता है, मदद करता है। तो आप समझिए कि ये दो चीज़ पास में है, पहला जलने वाला और दूसरा जलने में मदद करने वाला, लेकिन ये फिर भी नहीं जल रहा है। क्यों नहीं जल रहा है? क्योंकि हमारे पास कोई ऐसा तकनीक नहीं है जिससे हम पानी को जला सकें। तो हम क्या सीखें? हम ये सीखें कि आने वाले समय में ऐसा तकनीक आएगा जिससे इसको हम अलग कर सकते हैं, हाइड्रोजन को भी अलग कर देंगे और ऑक्सीजन को भी क्या करेंगे, अलग करेंगे, और ये दोनों ही यौगिक एक दूसरे से अलग हो जाएगा। तब जो हाइड्रोजन है हमारे लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत बन सकता है। ठीक है, तो अभी हम क्या कर दिए, इसको भंडार में रख दिए हैं। तो वैसे संसाधन को क्या कहते हैं, भंडार कहते हैं। तो उम्मीद है आपको भंडार समझ में आ गया होगा। अब संचित कोष पढ़ना है, तो संचित कोष भी एक तरह का भंडार ही है, लेकिन इसमें अंतर सिर्फ इतना है कि इसमें तकनीक का ज्ञान हमें पता है, यानी कि इस चीज़ को हम बना चुके हैं, हम इसके बारे में जानते हैं। पहले वाला जो था उसके बारे में हम जानते ही नहीं है, जैसे कि जल को कैसे जलाएंगे, मेरे पास कोई टेक्नोलॉजी नहीं है। लेकिन यहाँ पर संचित कोष क्या है, वैसे संसाधन जिसे बनाने जानते हैं और जिसे बनाने के लिए हमारे पास तकनीकी ज्ञान भी है, परंतु परंतु क्या, परंतु दो बार लिखा गया, मैं एक बार काट देता हूँ, परंतु अभी इसका उपयोग काफी कम यानी कि सीमित मात्रा में किया जाता है। ऐसे संसाधन को संचित कोष संसाधन कहते हैं। अभी इसमें कौन से संसाधन आते हैं, जैसे कि नदी का बहता हुआ जल से हम क्या कर सकते हैं, विद्युत बना सकते हैं, और ये हम जानते हैं, हमारे पास मशीन है, टेक्नोलॉजी है, सब चीज़ है, लेकिन अभी हम इसका प्रयोग सीमित मात्रा में यह बहुत कम कर रहे हैं। तो वैसे संसाधन किस में आ गए, संचित कोष में आ गए। ओके, तो इस प्रकार से संसाधन के सभी प्रकार मैंने आपको बेहतर तरीके से समझाया और यहाँ पर पार्ट टू खत्म होता है। मेरा उम्मीद यही है कि आप इन सभी को अच्छे से लिख लें और पार्ट थर्ड जब आएगा तो आप बाकी चीज़ों को भी आप लिखते चले और तैयारी को बेहतर करते चले। अप्रैल से ही जो है आपकी पढ़ाई हम शुरू कर चुके हैं ताकि आप अच्छा से पढ़ सके। वैसे बच्चे जो लेट से आ रहे हैं, लेट से जुड़ रहे हैं, हो सकता है कि आप अप्रैल में यह वीडियो नहीं देख रहे हैं, तो आप पूरा देखिए। जितने भी वीडियोज हैं इनका प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज़रूर से ज़रूर सभी वीडियोज़ को देखें और अपनी तैयारी को <clears throat> बेहतर करें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।